देखिए ये एनसीईआरटी का 22 है, आरडी का भी 22 है बाई चांस। लिखा है three to power two n plus two minus eight n minus nine is divisible by eight. Step one easy है, एन को वन रख दो अपने आप आ जाएगा। स्टेप टू इजी है, एन को के रख दो, कह दो डिवाइड है। स्टेप थ्री खतरनाक है, थोड़ा समझना पड़ेगा। तो स्टेप वन की बात करते हैं। Step one for n is equal to one, तो ये पी वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, एन को वन रखो जरा, तो three to power two plus two minus eight into one minus nine, तो तीन की पावर कितना आएगा, three to power four minus eight minus nine कितना आएगा, तीन त्रिकोण दो सत्ताईस, तो इक्यासी, इक्यासी माइनस नौ आठ सत्रह, ये माइनस है ना, सही है ना, हाँ, तो माइनस का सत्रह, इक्यासी में सत्रह माइनस करो जरा, हमको ऐसे नहीं आता है, ग्यारह में सात गए कितना आएगा, चार, और यहाँ बचेगा सात, सात में छः, चौंसठ आएगा ना, तो यानी चौंसठ आ गया। अब बताओ ये सिक्सटी फोर एट से डिविजिबल है कि नहीं है, तो आप लिखेंगे is divisible by, divisible by eight, तो इसका होता है n is equal to one के लिए ये सही है, ठीक है। स्टेप टू में हम क्या करेंगे कि let for n is equal to k it is divisible, divisible by eight, तो एन को के रखो तो ये आएगा p k is equal to three to power two k plus two minus eight k minus nine. जब आप कह रहे हो ये डिविजिबल बाई एट है तो इसका रिजल्ट कुछ आएगा एट लैम्डा के टाइप का, इसको इक्वेशन वन डाल दो। अब स्टेप थ्री थोड़ा सा दिमाग वाला है, उसको ध्यान से समझ लीजिएगा। For n is equal to k plus one, तो यहाँ नाम दे दिया पी के प्लस वन, इससे कोई मतलब नहीं है इस इक्वल टू से, इसकी कोई नेमिंग करी है, आप लिखो चाहे ना लिखो। देखो ध्यान से, अगर एन को के प्लस वन लिखेंगे तो क्या आएगा, थ्री टू पावर टू, एन को लिखेंगे k plus one plus two minus eight, n को लिखेंगे के प्लस वन। अब देखो ये रिजल्ट लाना है, शर्त ये है कि लाना है, यही शर्त है, और क्या शर्त होगी। अब देखो ध्यान से, इसको खोलो, three to power two k plus two plus two minus eight k minus eight minus nine लिख दिया हमने। इसको देखते हैं पहले हम, हमको चाहिए three to power two k plus two, तो three to power two k plus two तो है, ये टू गड़बड़ कर रहा है प्लस का, तो इसको हम चाहें तो three to power two k plus two into three to power two लिख सकते हैं।
अभी इसी को आप टच करिएगा, वो, वो पड़ा रहने दीजिएगा, वो तो लिखा ही हुआ है। Minus eight k minus eight minus nine, जानबूझ के कैलकुलेट नहीं कर रहे हैं। देखो हमको three to power two k plus one चाहिए, इसका कोफिशिएंट कितना है, वन है ना, और ये क्या है नाइन, भाई इसका कोफिशिएंट वन चाहिए और ये क्या है नाइन, तो नाइन में से वन अलग कर दो, बचेगा क्या एट। तो इसको हम क्या लिखेंगे, three to power two k plus two, और ये जो नाइन है ना उसको लिखेंगे वन प्लस एट, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, minus eight k minus eight minus nine. अब जरा इस ब्रैकेट को खोलते हैं, ठीक है। जब इस ब्रैकेट को खोलोगे तो पहले ये वन के साथ जाएगा तो क्या हो जाएगा, three to power two k plus two plus eight के साथ मल्टीप्लाई होगा, eight into three to power two k plus two और माइनस का एट के माइनस का एट माइनस का नाइन। अब जो आपको इक्वेशन टू में चाहिए उसको एक साथ लिखो। देखो three to power two k plus two चाहिए, लिख दिया हमने। माइनस का एट के चाहिए, वो यहाँ मिल रहा है हमको। माइनस का नाइन चाहिए, मिल रहा है हमको। बचा का क्या, एक ये बचा, एक भाई साहब ये बचे, इनको अलग कर दो। प्लस का eight into three to power two k plus two minus का एट, इसको क्या ले सकते हैं, अभी हम बता चुके हैं एट लैम्डा, और प्लस ये है eight into three to power two k plus two. हमने यहाँ क्या किया है, इक्वेशन वन को यूज़ कर दिया है, और पूरे से कॉमन क्या दिख रहा है एट, तो lambda plus three to power two k plus two. अब देखो एट का मल्टीप्लाई किसी चीज़ से करोगे कोई भी रिजल्ट आएगा, कुछ भी आएगा, लेकिन मल्टीप्लाई में एट है ना, तो यानी एट का मल्टीपल है कि नहीं है, तो is also, is also divisible by eight, divisible by eight, so it is divisible by eight for all the values of n, इसलिए n की हर वैल्यू के लिए डिविजिबल होगा। तो this is question number 22 of NCERT and 22 of RD.